Hello friends, once again welcome back in my YouTube channel. दोस्तों आज का जो वीडियो है, इस वीडियो में मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि किस तरह से आप एक Entrepreneur बन सकते हो। Entrepreneur मीन्स आपका खुद की एक कंपनी आप कैसे डेवलप कर सकते हो। इसके लिए मैं आपको पाथ बताऊंगा। बहुत ही आसान तरीका है। जैसा कि सबसे पहले इसको वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि अगर एक मिनट के लिए आप देखेंगे तो आपको समझ में नहीं आएगा। सो प्लीज़ इसको लास्ट तक देखिए। और एक बात और मैं कहना चाहता हूँ कि आप सब ने टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन किया, इसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया। कई लोगों ने उसको, मैंने देखा कि आज की बहुत ढेर सारे लोगों ने ज्वाइन किया है। बहुत ही जल्दी उस पर हम मैं मटेरियल आपको देने लगूंगा। दोस्तों अब बात करते हैं हम लोग अपने Entrepreneurship के लिए क्या करना चाहिए। दोस्तों कई दोस्त मेरे ऐसे हैं जो साइट इंजीनियर हैं इस समय, या जिन्होंने साइट इंजीनियरिंग कर ली है, अब वो सोचते हैं कि मैं डिज़ाइन में कैसे जाऊं। उनके पास बहुत ढेर सारी ऐसी क्वेरीज रहती हैं, मेरे पास आती हैं। तो मैंने सोचा कि उनके लिए एक वीडियो ऐसा बनाता हूं कि उनका काम आसान हो जाए। तो दोस्तों उसके लिए मैं आपको सिर्फ एक चीज़ कहना चाहूँगा, आप किसी अच्छे जगह से एक बार ऑटोकैड आप सीख लो। ऑटोकैड क्यों सीखना ज़रूरी है? क्योंकि अब तक में आपने दूसरों का प्लानिंग देख के साइट पे कंस्ट्रक्शन करवाया है। जब आपने साइट पे कंस्ट्रक्शन करवाया है, इसका मतलब you know how to implement, implement कैसे करते हैं। और जैसे ही आप इसमें ऑटोकैड सीख लोगे तो ऑटोकैड में आपको प्लानिंग करना अच्छे से आ जाएगा। अब क्या हुआ कि अब आपके पास एग्जीक्यूट करने का स्किल है, मीन्स आपको पता है कि किस तरीके से बिल्डिंग को बनाएंगे। और दूसरी चीज़ आपको ये पता है कि ड्राइंग किस तरीके से उसका ड्रॉ करेंगे। मीन्स अगर आपके पास जी प्लस वन या जी प्लस टू की बिल्डिंग आ गई तो आप इजीली उसको ड्रॉ कर सकते हो। ड्रॉ करके प्रॉपर उसका सेक्शन एलिवेशन दे के क्लाइंट को बता सकते हो कि मैं प्लानिंग भी करता हूँ और साथ ही साथ मैं आपको कंस्ट्रक्शन भी करवा के दूंगा। कई दोस्त हमारे ऐसे हैं, कई मेरे ऐसे स्टूडेंट भी हैं जो खुद का अपना कंस्ट्रक्शन ऑफिस खोल रखे हैं। पंद्रह सौ रुपये स्क्वायर फीट, चौदह सौ रुपये स्क्वायर फीट विथ मटेरियल। वो मटेरियल का भी उनको नॉलेज है क्योंकि उन्होंने साइट पे काम कर लिया है। तो मटेरियल के साथ वो क्या कर रहे हैं, अपनी बिल्डिंग भी तैयार कर रहे हैं और डिजाइनिंग भी करके दे रहे हैं। तो उनके साथ एक प्लस पॉइंट है कि उनको कहीं से भी पैसा बाहर नहीं देना है, वो खुद ही सारे काम को कर सकते हैं। तो सबसे पहला रूट आपके लिए यही था कि आप ऑटोकैड सीखो। लेकिन ऑटोकैड के लिए ध्यान देना, ऑटोकैड आपका नॉर्मल लेवल पे नहीं होना चाहिए। नॉर्मल लेवल मीन्स सिर्फ आपको एक दो ड्राइंग नहीं बनानी आनी चाहिए, आपको प्रॉपर काम करना आना चाहिए कि किस तरह से उस पर कॉलम की पोजीशन देंगे, किस तरीके से कॉलम का लेआउट देंगे। मेरा complete three D model, complete AutoCAD model का जो पार्ट टू आया था उसमें मैंने बताया था कि किस तरह से कॉल अपने स्ट्रक्चर का कॉलम लेआउट बनाते हैं। तो कॉलम लेआउट बनाना सीख लीजिए, सेक्शन एलिवेशन बनाना सीख लीजिए। ऐसा ज़रूरी नहीं कि आप किसी इंस्टीट्यूट से ही सीखें, अगर आपको लगता है कि आप खुद से सीख सकते हो, यूट्यूब या किसी और ऑनलाइन माध्यम की वजह से किस तरह से सीख सकते हो तो बहुत ही अच्छा है, आप वहाँ से भी कोशिश करिए। अगर आपको सीखते टाइम कोई डाउट आता है तो हम जैसे लोग तो आपके लिए हैं ही। आप टेलीग्राम ग्रुप पे, इंस्टाग्राम ग्रुप पे आप चीज़ों को शेयर करिए कि सर इस तरह से प्रॉब्लम आ रही है, किस तरह से होगा, तो ऑफकोर्स हम लोग गाइड करने के लिए, मैं खुद एक गाइड ही हूँ, तो मुझे मज़ा आएगा कि आपके क्वेरीज को मैं सॉल्व करूँ। चलिए, तो एक साइट इंजीनियर देख लिया आपने कि किस तरीके से एक Entrepreneur बन सकता है। इसी तरह से मैं एक डिज़ाइन इंजीनियर को भी बोलना चाहूँगा कि आपने डिज़ाइनिंग तो सीख ली है, मीन्स आप जानते हो कि थ्री डी कैसे बनाएंगे, आप जानते हो कि प्लानिंग कैसे करेंगे। बहुत कम लोग, बट कुछ लोग ऐसे होंगे जिनको पता होगा कि डिटेलिंग कैसे करेंगे, बीम, कॉलम एंड स्लैब, सबकी डिटेलिंग कैसे करेंगे। अगर आपको आधी चीज़ें आती हैं तो कोशिश करिए इसको कंप्लीट कर लीजिए। कंप्लीट करने के बाद अब आपको क्या करना है, आप बहुत दिन तक जॉब कर चुके हो, अब आपको करियर में ग्रोथ चाहिए। ग्रोथ मतलब कई ढेर सारे लोगों ने बताया है कि मर्सिडीज़ हमारे खुद के पैसे से आ सकती है, खुद के कंपनी जब हमारी डेवलप होगी तभी हम खरीद सकते हैं, जॉब से बहुत ही मुश्किल हो जाता है। तो दोस्तों मैं आपको ये बोलना चाहूँगा कि अगर आपने डिज़ाइनिंग सीखी है आधी तो उसको प्लीज़ कंप्लीट सीख लीजिए। अब आपको पता तो है कि ऑब्जेक्ट को कैसे ड्रॉ करते हैं सॉफ्टवेयर पे, तो आपके लिए बड़ा आसान होगा ढेर सारी चीज़ें, मतलब कंप्लीट डिजाइनिंग सीखना। डिजाइनिंग सीखने के बाद एक अच्छा सा पोर्टफोलियो तैयार करिए कि मैंने ये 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 चीज़ें सीखी हैं, और उसका एक वीडियो पोर्टफोलियो तैयार करिए। अब आपको कुछ नहीं करना है, आप जिस भी सिटी में हो, जिस भी गांव में हो, आपके पास अगल बगल कोई एक दो अच्छे आर्किटेक्ट बहुत ही अच्छे पहचान वाले ज़रूर होंगे। अगर पहचान वाले नहीं हैं तो भी कोई समस्या नहीं है, आर्किटेक्ट ज़रूर होंगे। अब थोड़ी सी अपनी ब्रांडिंग कर दीजिए। ब्रांडिंग किस तरह से करना है आपको, ब्रांडिंग के लिए जैसा कि जब मैंने आज से चार साल पहले अपनी खुद की कंपनी खोली थी तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैंने क्या किया था। मैंने एक छोटी सी डायरी बनवाई थी अपने कंपनी के नाम से। तो मैं चाहूँगा कि आप भी एक छोटी सी डायरी बनाइए और एक अच्छा सा पोर्टफोलियो तैयार करिए। और पोर्टफोलियो तैयार करने के बाद आज के टाइम में विजिटिंग कार्ड तैयार करना बड़ा ही आसान है।
मीन्स आप दस से पंद्रह रुपए का एक अच्छा सा विजिटिंग कार्ड तैयार करिए, जिस विजिटिंग कार्ड में आप ये प्रेजेंट करिए कि आपको डिज़ाइनिंग किस किस चीज़ की आती है। आप ये काम कर सकते हो, प्लानिंग कर सकते हो, थ्री डी मॉडल कर सकते हो, हो सकता है एस्टिमेशन कर सकते हो, हो सकता है लेआउट प्लान बना सकते हो। उस विजिटिंग कार्ड में अच्छे से मेंशन करिए और मेंशन करने के बाद आप एक किसी भी आर्किटेक्ट के पास जाइए और सौ रुपये की डायरी थी, दस पंद्रह रुपये प्रिंट करने के आएंगे, आप अपने कंपनी के नाम से उनको एक डायरी दीजिए और डायरी देने के बाद अपना एक विजिटिंग कार्ड दीजिए उनको और उनको बोलिए कि सर ये मेरा पोर्टफोलियो है, मैं इस तरह के ढेर सारे प्रोजेक्ट कर चुका हूँ, आपके पास भी प्रोजेक्ट आ रहे होंगे, मैं आपके प्रोजेक्ट को औरों से अच्छे क्वालिटी में और औरों से कम पैसे में अच्छे तरीके से बना के दूंगा। तो मैं चाहता हूँ कि प्लीज़ एक बीट एक मॉडल सैंपल आप मुझे ज़रूर दीजिए। जैसे वो मैं एक मॉडल सैंपल देते हैं तो आप उसमें अपना जी और जान सब झोंक दीजिए, इतना करिए कि अब तक की आपका सबसे बेस्ट मॉडल रहा हो। आप बोलोगे सर मैं गया लेकिन लोग माने नहीं। हाँ, तो आपके साथ प्रॉब्लम ये थी कि आप एक लोग के पास गए थे। मैं कहता हूँ आप पंद्रह से बीस लोगों के पास जाइए तो बीस में से मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज़ है कि दो आर्किटेक्ट जरूर बोलेंगे कि मेरे पास प्रोजेक्ट आया तो मैं आपको ज़रूर दूंगा। बीस आर्किटेक्ट के लिए मैक्सिमम आपका जो खर्चा होगा वो पच, मुश्किल से मुश्किल ढाई हज़ार रुपये होगा। क्यों? सौ रुपये डायरी का, मान लीजिए पाँच सौ रुपये विजिटिंग कार्ड का, इतना जाएगा नहीं, पर फिर भी मैं आपको मैक्सिमम बता रहा हूँ कि आप ढाई हज़ार रुपये में अपनी मार्केटिंग कर चुके हो। आपके मार्केटिंग में एक अच्छी चीज़ ये है, आप कहीं फालतू की जगह पे मार्केटिंग नहीं कर रहे हो, डायरेक्ट उसके पास कर रहे हो जिसके पास काम आता है। तो मैं ये ज़रूर बोलूँगा कि बीस लोगों तक अगर आप पहुँचाते हो तो बीस में से मैक्सिमम पॉसिबिलिटीज़ है कि दो लोगों की लीड मिलेगी और दो में से एक के पास प्रोजेक्ट भी ऐसा होगा कि वो बोलेगा कि चलो एक मुझे प्रोजेक्ट करके दिखाओ तुम, तब मैं मान लूँगा। आप उससे पैसे की कोई बात मत करिए, उसको बोलिए सर आप मुझे प्रोजेक्ट दीजिए और उसका प्रोजेक्ट मन लगा के करिए। आप ये मत सोचिए कि मुझे उससे प्रॉफिट कितना होगा, प्रॉफिट तो हम बाद में देखेंगे। सबसे पहले क्या होता है, स्किल्स ऐड करना। ऐड होने के बाद आपको प्रॉफिट सोचना नहीं है, प्रॉफिट लोग खुद ले आके देते हैं, ठीक है। तो आप उसको अच्छे से प्रोजेक्ट करके दीजिए, वो आपका लाइफ टाइम आर्किटेक्ट क्लाइंट बन जाएगा। या civil engineer भी आजकल जो बड़े बड़े हैं, जो जो ढेर सारे एक्सपीरियंस वाले हैं, उनके साथ भी आप जुड़ सकते हैं। अब दूसरी चीज़ ये होगी कि उस आर्किटेक्ट के ढेर सारे आर्किटेक्ट फ्रेंड होंगे। अगर आपने काम अच्छा दे दिया तो आपकी माउथ पब्लिसिटी, बोलते हैं ना, दुनिया का सबसे बड़ा पब्लिसिटी कौन सा है? Mouth publicity.
अगर मेरे एक वीडियो आपको अच्छा लगता है तो आप अपने दस दोस्तों को बताओगे। मेरे द्वारा आप मैंने आपको बताया और आपने दस को बताया और वो दस दस को बताएंगे, मीन्स हम सौ लोगों तक एक लोगों से पहुंच सकते हैं सिर्फ माउथ पब्लिसिटी से। इसलिए माउथ पब्लिसिटी से आर्किटेक्ट या civil engineer आपको काफ़ी एक्सप्लोर दे देगा और काफ़ी लोगों तक पहुंचा देगा। बस आपकी गाड़ी चल चुकी है। तो अगर आप civil engineer में अगर साइट पे थे तो भी आपका ये करियर बहुत ही अच्छा है, और धीरे धीरे जब डिज़ाइन इंजीनियर भी प्रॉपर पोर्टफोलियो बना के काम लेना सीख लिया तो अब वो खुद के लिए भी साइट पे दो महीने के लिए, एक महीने के लिए इंटर्नशिप कहीं पे फ्री ऑफ कॉस्ट में ज्वाइन कर ले और सीख ले कि किस तरीके से इम्प्लीमेंट करते हैं। तो आगे वो खुद की साइट, खुद की डिज़ाइनिंग, खुद का मटेरियल, खुद का मनी लगा के बहुत ही हाई क्लास पे बिल्डिंग को भेज सकता है। मेरे भी कुछ रिलेटिव हैं जो ढेर सारी बड़े बड़े स्ट्रक्चर लाइक बड़े बड़े लैंड ले लेते हैं। अब उन लोगों का इतना एक्सपीरियंस हो गया है कि उस लैंड में सोसाइटी बना देते हैं और सोसाइटी बना के एक एक सोसाइटी को सेल करते हैं और आप सोच भी नहीं सकते कि किस लिमिट पर उनका प्रॉफिट होता है। और कल वो लोग दो हज़ार और तीन हज़ार रुपये की ड्राफ्टिंग की जॉब करते थे। ऐसे लोग जब यहाँ तक पहुँच सकते हैं, मतलब आप भी पहुँच सकते हो। आप बोलोगे सर आप क्यों नहीं करते हो, तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं इसमें थोड़ा कम इंटरेस्टेड हूँ कि मैं इस सेक्टर में जाऊँ। मुझे एक्सप्लेन करना चीज़ों को ज़्यादा अच्छा लगता है और साथ ही साथ आपको गाइड करने में मुझे बहुत मज़ा आता है। दूसरी चीज़, मैं एक राइटर हूँ, बहुत ही जल्दी आप लोगों तक एक मेरी बुक आने वाली है, तो मैं चाहता हूँ कि मैं इसी सेक्टर में रहूँ जिससे कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक अपने जो भी छोटे मोटे नॉलेज हैं आप लोगों तक पहुँचाने की कोशिश करूँ। इसलिए मुझे अभी इंटरेस्ट नहीं है, इन फ्यूचर अगर हुआ तो मैं डेफिनेटली करूँगा। वैसे अगर मैं बोलूँ तो मेरे पास प्लानिंग का लाइसेंस है, प्लानिंग के प्रोजेक्ट तो मैं कर ही रहा हूँ, स्ट्रक्चर का भी लाइसेंस है तो स्ट्रक्चर का भी प्रोजेक्ट मैं कर लेता हूँ। स्ट्रक्चर का लाइसेंस मेरे फ्रेंड का है तो मैं उससे लेके और डिज़ाइनिंग मैं खुद करके उसको अप्रूवल दिलवा देता हूँ, तो मुझे अभी कोई प्रॉब्लम नहीं आ रही है। बिल्डिंग बाय लॉ भी मुझे काफ़ी अच्छे से आ रहा है, तो उसमें भी मुझे इतनी समस्या नहीं हुई है। तो मैं तो खुद तो प्रोजेक्ट कर ही रहा हूँ, बट अभी मैंने कंपनी के लिए नहीं सोचा है। उसके अलावा एक तीसरा मैं बहुत ही अच्छा ऑप्शन जैसे कि जो मैं करता हूँ कि सर मैं ना मतलब जैसे मैं अपनी खुद के अगर थॉट के बारे में बताऊं दोस्तों, तो मुझे लगता है यार कंपनी ये सब संभालना मतलब मुझे थोड़ा सा बोर होता है, मुझे ये सब में मज़ा नहीं आता। तो मैंने क्या किया है, मुझे काम तो आता है, काम करने में भी मज़ा आता है, तो मैंने क्या किया है अपवर्क और फाइवर डॉट कॉम ऐसे ढेर सारी फ्रीलांसिंग वेबसाइट पे अपनी आईडी बना के उनसे अपने क्लाइंट जनरेट करके, आप बोलोगे सर क्लाइंट कैसे जनरेट करेंगे, अगर आपको लगता है कि इस पे एक वीडियो बननी चाहिए तो नीचे कमेंट करना, मैं शॉर्ट में आपको बताता हूँ कि आप एक अच्छा सा कवर लेटर लगा के आप ढेर सारे क्लाइंट्स को भेज सकते हो और उनमें से अगर आपने दो हज़ार लोगों को भेजा है तो आप ये समझिए कि दो सौ की लीड तो मिल जाएगी और दो सौ क्लाइंट तो बहुत बड़ी बात होती है।
अगर आपने दो सौ लोगों को भेजा तो दो क्लाइंट भी अगर बन गए, आप समझिए कि आपसे बड़ा कोई भी फ्रीलांसर civil engineering में नहीं होगा। तो कोशिश करिए कि आप इस सेक्टर में भी जा सकते हैं। मैं कोशिश कर रहा हूं कि एक वीडियो इस पर बनाऊं, पर उससे पहले मैं जानना चाहता हूं कि आप चाहते हो कि नहीं अपवर्क या फाइवर डॉट कॉम पे किस तरीके से बिजनेस उठाते हैं, बिडिंग करते हैं, उस पर वीडियो बने या नहीं, ठीक है। तो ये भी आपके पास एक शॉर्ट और अच्छा रास्ता है। तो दोस्तों ये थे कुछ रास्ते जो मैंने आपसे शेयर किया, जो मुझे लगता है कि आपके लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होगा। आपको मेरे वीडियोस कैसे लग रहे हैं, मैं आपको जो रियल ऑब्जेक्ट होता है, किस तरीके से ड्राइंग ड्राइंग होती है, किस तरह थ्री डी ऑब्जेक्ट होता है, सब कुछ बता रहा हूँ। साथ ही जो मार्केट का सिनेरियो है उसके लिए भी मैं आपको बता रहा हूँ, और साथ ही साथ बहुत ही जल्दी आपके लिए और भी बड़े बड़े गुड न्यूज़ आने वाले हैं। थोड़ा सा वेट करिए और आपको ज़्यादा से ज़्यादा और नई चीज़ें मिलेगी हमारे चैनल पे। Thank you so much for watching this video, hope you like this guys. और आपने यहाँ तक अगर वीडियो को देखा है तो एक लाइक तो बनता है यार, और लाइक बनता है। अगर आपको अच्छा लगे तो कमेंट में जय हिंद लिखिएगा और ऐसे ही मेरे वीडियो को प्यार करते रहिएगा। Thank you so much for watching this.